हेलो बच्चों, आज हम हिंदी साहित्य में पाठ चार Rakth ki Kahani पढ़ेंगे। खेलते समय आपका मित्र गिर जाए और उसे चोट लग जाए, खून निकलने लगे, तो आप सबसे पहले खून को रोकने की कोशिश ही क्यों करते हैं? ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि शरीर से अधिक खून बह जाना खतरनाक हो सकता है। खून का हमारे जीवन में क्या महत्व है, इस पाठ में हम इसी के विषय में जानेंगे। बच्चों, पाठ में आगे बढ़ने से पहले हम कुछ जानकारियाँ लेते हैं। दो तरह का रक्त। अगर हम संसार के सभी जीवों के रक्त की बात करें तो कुल दो तरह के रक्त होते हैं, गर्म रक्त और ठंडा रक्त। गर्म रक्त वाले जीव। गर्म रक्त वाले जीव वे जीव होते हैं जो अपने शरीर के तापमान में परिवर्तन नहीं कर पाते हैं। हर वातावरण और मौसम में उनका तापमान एक समान रहता है। मनुष्य, शेर, भालू आदि अधिकांश स्तनधारी जीव गर्म रक्त वाले होते हैं। ठंडे रक्त वाले जीव। ठंडे रक्त वाले जीव वे होते हैं जो वातावरण के अनुसार अपने शरीर के तापमान में परिवर्तन कर लेते हैं। जल और बर्फ में रहने वाले अधिकांश जीव ठंडे रक्त वाले जीव होते हैं। मछली, मेंढक आदि ऐसे ही जीव हैं। रंग बिरंगे रक्त। सभी जीवों का रक्त लाल नहीं होता। हरा, नीला, पीला, रंगहीन आदि रंगों के भी रक्त होते हैं। अब बच्चों हम पढ़ेंगे पाठ चार Rakth ki Kahani. निशा, दादाजी दादाजी जल्दी आइए, समीर भैया की उंगली कट गई है। दादाजी, अरे तुम्हारी उंगली से तो खून निकल रहा है, चाकू से काम करते समय ध्यान रखना चाहिए। निशा, जाओ जल्दी से एक साफ रुमाल पानी में भिगोकर ले आओ। दादाजी ने गीला रुमाल समीर की उंगली पर कस कर लपेट दिया और उसे भीतर ले आए। खून बहना बंद हो गया। दादाजी ने उंगली पर दवाई लगाकर पट्टी बांध दी। निशा चुपचाप खड़ी सब देख रही थी। निशा, दादाजी अगर हमारा बहुत सारा खून निकल जाए तो क्या हम मर जाएंगे? दादाजी, हाँ, यदि बहुत अधिक खून यानी रक्त बह जाए तो मौत निश्चित है, क्योंकि रक्त हमारे शरीर का बहुत जरूरी हिस्सा है। निशा, वह कैसे दादाजी? दादाजी, निशा तुम जानती हो ना कि हम ऑक्सीजन के बिना जीवित नहीं रह सकते। रक्त ही ऑक्सीजन को फेफड़ों से शरीर के सभी अंगों तक पहुंचाने का काम करता है।
यदि रक्त नहीं होगा तो ऑक्सीजन की कमी के कारण शरीर के अंग काम करना बंद कर देंगे। समीर, दादाजी, कुछ दिन पहले मेरे दोस्त राजीव की मम्मी को अस्पताल में खून चढ़ाया गया था। कार दुर्घटना में उन्हें बहुत चोट आई थी, उनका बहुत खून निकल गया था। दादाजी, सही कह रहे हो समीर, शरीर में किसी भी कारण से रक्त की कमी हो जाने पर ऐसा करना पड़ता है। किसी को रक्त चढ़ाने के लिए रक्त रक्तदान से मिलता है। निशा, क्या किसी को भी किसी का खून चढ़ाया जा सकता है दादाजी? दादाजी, नहीं नहीं बेटा। वैज्ञानिकों के अनुसार रक्त के चार अलग अलग वर्ग होते हैं, ए, बी, ए बी और ओ। ये चारों वर्ग भी दो प्रकार के होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। रोगी का रक्त जिस वर्ग का होता है उसे उसी वर्ग का रक्त चढ़ाया जाता है, वरना रक्त नलिकाओं में थक्का जम जाता है और रोगी की मौत हो सकती है। निशा, पर दादाजी, सभी का खून तो एक जैसा लाल रंग का ही होता है। दादाजी थोड़ा हंसते हुए, हाँ बेटा, हर व्यक्ति का खून लाल रंग का ही होता है। खून पर धर्म या जात पात का कोई प्रभाव नहीं होता, मगर इसमें पाए जाने वाले तत्वों के आधार पर इसमें भिन्नता होती है। ओ वर्ग वाले व्यक्ति का खून किसी को भी दिया जा सकता है। इसी तरह ए बी वर्ग वाले व्यक्ति को किसी भी वर्ग वाले व्यक्ति का खून दे सकते हैं। हम सभी को अपना रक्त वर्ग मालूम होना चाहिए। समीर, दादाजी, हमारे शरीर में खून होता कितना है? दादाजी, बेटा, वैसे तो शरीर में रक्त की मात्रा व्यक्ति की आयु और वजन पर निर्भर करती है, परंतु सामान्य रूप से एक स्वस्थ व्यक्ति में लगभग पाँच से छः लीटर रक्त होता है और स्त्री में इसकी मात्रा चार से पाँच लीटर होती है। समीर, दादाजी, आप यह बताइए कि रक्त का रंग लाल क्यों होता है? दादाजी, लाल रक्त कणों हीमोग्लोबिन के कारण। इसके अलावा रक्त में प्लाज्मा, सफ़ेद रक्त कण और प्लेटलेट्स आदि होते हैं। ये सब हमारे शरीर को स्वस्थ रखने के लिए आवश्यक हैं। समीर, निशा, तुझे पता है कि डेंगू होने पर हमारे रक्त में प्लेटलेट्स ही तो कम होते जाते हैं, है ना दादाजी? दादाजी, भाई वाह, तुम्हें तो बहुत कुछ पता है। प्लेटलेट्स ही रक्त का थक्का जमने में मदद करते हैं। निशा, दादाजी, रक्त और क्या-क्या काम करता है? दादाजी, रक्त हमारे शरीर में मुख्य परिवहन माध्यम का काम करता है। यह रक्त नलिकाओं में लगातार बहता रहता है और पाचक रस, विटामिन्स, मिनरल्स और हार्मोन्स और ऑक्सीजन को शरीर के अंगों तक पहुंचाता है। यह शरीर की बेकार वस्तुओं जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, अमोनिया, यूरिया आदि को शरीर से बाहर निकालने में मदद करता है। हमारे शरीर के ताप को नियंत्रित करता है और हमें विभिन्न रोगों के संक्रमण से बचाता है। निशा, सचमुच दा, सचमुच दादाजी, रक्त तो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है। पता है दादाजी, अनन्या को डॉक्टर ने एनीमिया बताया है। वह बहुत जल्दी थक जाती है और उसकी सांस भी फूलती है। दादाजी, शरीर में रक्त की कमी को ही एनीमिया कहते हैं। इसलिए तो कहता हूँ कि बच्चों को बच्चों तुमको खूब हरी सब्जियाँ, मौसमी फल और अंकुरित अनाज खाया करो। इससे पाचन शक्ति भी ठीक रहेगी और रक्त की कमी भी नहीं होगी। निशा और समीर एक साथ, दादाजी हम तो खूब सब्जियाँ और फल खाते हैं, हमें तो एनीमिया नहीं होगा ना? दादाजी हंसने लगे। तभी दरवाजे पर घंटी बजी। मम्मी पापा आ गए कहता हुआ समीर दरवाज़ा खोलने दौड़ा। निशा भी उसके पीछे पीछे भाग गई। तो बच्चों, आज की आपको ये कहानी, Rakth ki Kahani समझ में आ गई होगी और आपने देखा कि हमारे शरीर के लिए रक्त कितना महत्वपूर्ण है। बच्चों, जो रक्तदान होता है इसके बारे में भी मैं थोड़ा सा आपको बता दूं। किसी स्वस्थ व्यक्ति का किसी जरूर ज़रूरतमंद रोगी को अपना रक्त देना रक्तदान कहलाता है। रक्तदान को सबसे बड़ा दान माना जाता है, इसलिए कहा जाता है रक्तदान महादान। रक्तदान करने से व्यक्ति के स्वास्थ्य में किसी प्रकार की कोई गिरावट नहीं आती है, बल्कि व्यक्ति अनेक परेशानियों से बचा रहता है। 16 साल से अधिक आयु और 50 किलोग्राम से अधिक वजन का एक स्वस्थ व्यक्ति तीन महीने में एक बार रक्तदान कर सकता है। रक्तदान से शरीर में किसी तरह की कमजोरी नहीं आती, बल्कि भविष्य में होने वाले अनेक प्रकार के रोगों से हमारी रक्षा होती है। तो बच्चों, आपने देखा कि रक्तदान भी कितना ज़रूरी है, कितने लोगों की जान रक्तदान से बचाई जा सकती है। और साथ ही बच्चों, हमें अपने शरीर और उसके विभिन्न अंगों की अच्छे से देखभाल करनी चाहिए। शरीर को स्वस्थ और मजबूत बनाए रखना अति आवश्यक है। शरीर को बीमारियों से बचाए रखने के लिए हरी सब्जियां, अनाज, फल, दूध आदि अवश्य खाने चाहिए। आशा करती हूँ बच्चों, आज का पाठ आपको समझ में आ गया होगा। इस पाठ के जितने भी अभ्यास कार्य हैं, स्कूल वेबसाइट से देखकर अपनी कॉपी में लिखें और याद करें।